Good morning to all of you. जैसा कि आप सभी को पता है, जो बिहार का जो सीरीज चल रहा है उसमें पहले ही दो तीन वीडियो बनाया जा चुका है। जी हाँ, जिसमें हमने पहले पिछले वीडियो में मैंने महाजनपद किया था। महाजनपद का जो पंद्रह नंबर क्वेश्चन है वहाँ तक हमने करा चुके हैं। अगर जो बच्चे नहीं देखे होंगे वो प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पर आपको Bihar Spacial करके प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहाँ पर आपको पूरा वीडियो मिल जाएगा। देखो इस पर क्या है ना, बिहार के जितने भी ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव जो सेशन है उसको चलाया जा रहा है। जितने भी टॉपिक वगैरह है, सब्जेक्टिव जितने भी टॉपिक उसको पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं। अब जो है अब ऑब्जेक्टिव टॉपिक चल रहा है, जो imteyaz Ahmad का जो बिहार का जो स्पेशल बुक है, जो सभी बच्चों को पता है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक होता है, बहुत ही बेहतरीन बुक होता है। अगर जो बच्चे नहीं खरीदेंगे मैं उन्हें बोलूँगा कि वो खरीद भी लिए ये ऑब्जेक्टिव बुक imteyaz Ahmad का, और सब्जेक्टिव बुक लेना है तो क्राउन का ले सकते हैं। ऐसे भी अगर पूरा बुक वगैरह को अगर जानना होगा तो एक बार कमेंट कीजिएगा, मैं पूरे डिटेल में बता दूंगा कौन सा बुक बेहतर है आपको जनरल कंपटीशन की तैयारी करने के लिए। तो जैन धर्म आज हम लोग पढ़ना है। जैन धर्म में लगभग आपको दस ग्यारह क्वेश्चन मिलेंगे। उसके बाद बौद्ध धर्म को देख लिया जाएगा। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन देखेंगे जैन धर्म का। तो जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक और चौबीसवें एवं अंतिम महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? यानी कि जैन धर्म में कितने तीर्थंकर हुए, कितने भगवान हुए? तो चौबीस भगवान हुए। पहला थे ऋषभदेव और अंतिम थे महावीर स्वामी। तो महावीर यहाँ पूछ रहा है कि जो महावीर स्वामी थे, ये महावीर जी थे, है ना, इनका जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ है कुंडग्राम में। कहाँ हुआ था? कुंडग्राम। याद रखना, कुंडग्राम में जन्म हो रहा है किनका? महावीर का, ठीक है। उसके बाद सेकंड नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो महावीर के जन्म स्थल कुंडग्राम बिहार के किस जिले में? तो बिहार का कौन सा जिला है? तो वैशाली में। याद रखना है, जो कुंडग्राम जो जो जगह है वो वैशाली जिला में स्थित है, ठीक है। यानी कि सीधा सीधा क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि जो महावीर का जन्म हुआ वो बिहार के किस जिले में हुआ था? वैशाली जिले में, ठीक है। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो महावीर स्वामी के पिता सिद्धार्थ का संबंध था। तो पिता सिद्धार्थ का संबंध किससे था? तो वज्जी संघ से था। देखो पिछले वीडियो में बताया थी कि जो वज्जी है, लिच्छवी है, ये सब वैशाली है, ये सब ये सब सब ये सब वज्जी गणराज्य के अंतर्गत ही आते थे। वैशाली, लिच्छवी, ये सब चीज़ किसके अंतर्गत आते थे? उसी वज्जी के अंतर्गत आते थे। तो उसी वज्जी से संबंधित थे कौन? महावीर स्वामी के पिता, ठीक है। उसके बाद आएंगे चौथा नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो महावीर स्वामी की माता त्रिशला। देखो पिता का नाम यहाँ थर्ड नंबर दिया है, ऐसे क्वेश्चन में अगर नहीं दिया है पिता का नाम, लेकिन आपको नाम को इसको याद कर जाना है। जैसे यहाँ दिया हुआ महावीर स्वामी के पिता जो हैं, महावीर स्वामी के पिता का क्या नाम है? महावीर स्वामी के पिता का नाम सिद्धार्थ। याद रखना इसको एकदम बढ़िया से याद रखना, क्योंकि आगे चलेंगे लोग तो जब बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ेंगे लोग ना, तो उसमें जो सिद्धार्थ जो हो जाएगा ना, गौतम बुद्ध का ही नाम हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर याद रखिए कि महावीर स्वामी के पिता का नाम सिद्धार्थ, एकदम बढ़िया से। महावीर स्वामी की माता का नाम त्रिशला। देखो माता का नाम त्रिशला, पिता का नाम सिद्धार्थ, याद रखना, ठीक है। अब जो त्रिशला जो थी कहाँ की राजकुमारी थी? तो कहाँ की राजकुमारी थी? तो लिच्छवी की। याद रखना, लिच्छवी जो गणराज्य की राजकुमारी थी कौन? महावीर स्वामी की माता जो थी त्रिशला। अब महावीर स्वामी का अंतिम उपदेश दिया उन्होंने, अंतिम उपदेश कहाँ दिया? तो पावापुरी में। मतलब पानी पूरी खाएं और मर गए, अंतिम उपदेश देने गए वहीं पे और वहीं पे मर भी गए। महावीर स्वामी की जो मृत्यु है देखेंगे तो यहाँ पे छः नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो महावीर महावीर की मृत्यु यानी निर्वाण हुई थी पावापुरी में। तो पावापुरी से याद रखो ट्रिक से कि पानी पूरी खाएं और महावीर स्वामी मर गए। सात नंबर देखेंगे क्वेश्चन, तो प्रथम जैन संगीति का आयोजन हुआ था। तो प्रथम जैन संगीति जो है कहाँ हुआ था आयोजन? तो पाटलिपुत्रा में। देखो दो जैन संगीति हुआ है और चार बौद्ध संगीति हुआ है। जब बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ेंगे ना तो उसमें चार बौद्ध संगीति हुआ है और जैन संगीति में ना दो ही जैन संगीति हुआ है, ठीक है। वो दो दो जैन संगीति कौन कौन है, तो एक जैन संगीति हुआ पाटलिपुत्रा में, दूसरा जो जैन संगीति होगा वल्लभी में। तो यहाँ पूछ रहा है पहला जैन संगीति कहाँ हुआ, तो पाटलिपुत्रा में। और प्रथम जैन संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ, तो किसके शासनकाल में हुआ, तो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में हुआ। और उस समय स्थूलभद्र था जो प्रथम अध्यक्षता किया था। देखिए नाइन नंबर क्वेश्चन वही पूछ रहा है। सबसे पहले एट नंबर क्वेश्चन को बढ़िया से समझ लो। प्रथम जैन संगीति जब हुई ना, उसका आयोजन जब किया गया तो उस समय किस राजा का शासनकाल था, तो चंद्रगुप्त मौर्य का शासनकाल था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में प्रथम जैन संगीति हुई है, एकदम क्लियर रखना। नाइन नंबर क्वेश्चन देखिएगा तो नाइन नंबर लिखा हुआ है प्रथम जैन संगीति की अध्यक्ष अध्यक्षता किसने किया, यानी कि उस समय जो जैन संगीति की जा रही थी उस समय अध्यक्ष कौन था, तो अध्यक्ष था स्थूलभद्र। कौन था, स्थूलभद्र। कौन था, स्थूलभद्र था। डी नंबर आंसर देख सकते हैं। दस नंबर क्वेश्चन में आएंगे तो दस नंबर लिखा है कि प्रथम जैन संगीति का आयोजन पाटलिपुत्रा में हुआ था, जिसमें कार्य हुए, कौन कौन से कार्य हुए, तो जैन धर्म ग्रंथों को अंतिम रूप से संकलित कर लिपिबद्ध किया गया, या जैन धर्म के महत्वपूर्ण बारह अंगों का प्रणयन किया गया एवं जैन धर्म के दो भागों श्वेतांबर और दिगंबर में विभाजित हुआ। तो क्या हुआ, ये दोनों चीज हुआ, दोनों ए और बी दोनों हुआ, ठीक है। जैन ग्रंथ मतलब ए आंसर हो जाएगा और बी दोनों हो जाएगा। यहाँ आंसर देखेंगे तो आंसर नंबर हो जाएगा बी आंसर नंबर यहाँ लिखा हुआ देख सकते हैं। क्योंकि जो जैन संगीति हुआ ना उसी में क्या हुआ कि जैन संगीति दो दो भागों में जैन धर्म बढ़ गया, श्वेतांबर और दिगंबर। अब यहाँ श्वेतांबर और दिगंबर लिखा है ना तो उसका मतलब क्या होता है, श्वेतांबर मतलब होता है सफेद वस्त्र पहनने वाला। तो जो जैन जैन धर्म को मानने वाले जो लोग हैं ना, कुछ लोग सफेद वस्त्र का पहनते हैं और दिगंबर मतलब होता है ना नी वस्त्र, बिना वस्त्र बिना कप, बिना कपड़े घूमते हैं, यानी उघारे ही घूमते हैं, ठीक है। तो दो दो तरह के जैन धर्म के लोग हो गए, दो तरह के मानने वाले हो गए, एक हो गए सफेद वस्त्र पहन के घूमने वाले और एक हो गए बिना कपड़े घूमने वाले। तो बिना कपड़े वाले को दिगंबर बोला जाता है और सफेद कपड़े पहन के घूमने वाले को श्वेतांबर बोलते हैं, ठीक है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिया है कि जैन धर्म के बारहवें तीर्थंकर वसुपूज्य की जन्मस्थली थी। तो बारहवें तीर्थंकर वसुपूज्य की जन्मस्थली कहाँ थी, तो चंपा में, ठीक है। ये दिया हुआ है चंपा, लेकिन ये आपको बारहवें तीर्थंकर की पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि चौबीस तीर्थंकर हुए हैं। पहला है ऋषभ देव, तेईसवां आपको याद कर सकते हैं कि पार्श्वनाथ, और चौबीसवां थे महावीर स्वामी। पहला कौन है, ऋषभ देव, ठीक है। कौन है, ऋषभ देव, ठीक है। तेईसवां याद रखिएगा पारसनाथ, पारसनाथ, ठीक है, इसी इन्हीं के नाम पर पारस पर्वत है, ये आपका झारखंड वगैरह में, ठीक है। उसके बाद से चौबीसवें जो थे, चौबीसवां, तो ये अभी पढ़े लो महावीर स्वामी के बारे में, बस इतना याद रखिए, बाकी तेईस चौबीस याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आपने इसमें क्या क्या देखा, ये पिता का नाम था सिद्धार्थ, माता का नाम था त्रिशला, ठीक है। पत्नी पत्नी का नाम याद रखिएगा यशोदा है, यहाँ लिखा नहीं है लेकिन पत्नी का नाम यशोदा है, ठीक है। और ये कौन से गणराज्य से है? तो वैशाली से है, वज्जी गणराज्य से, ठीक है। उनकी माता लिच्छवी की राजकुमारी थी। इस सब चीज़ों को हम लोग देखें। अब आएंगे बौद्ध धर्म में, ठीक है। अब बौद्ध धर्म में क्या है, बौद्ध धर्म देखेंगे पहला नंबर क्वेश्चन, तो बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध ने गृह त्याग के उपरांत सर्वप्रथम कहाँ गए थे? तो सर्वप्रथम जो है वैशाली के समीप अलार कलार के आश्रम में गए थे। कहाँ गए थे? तो याद रखना वैशाली के समीप अलार कलार में के आश्रम में गए थे, याद रखना। सर्वप्रथम ये अलार कलार जो अलार कलार है के आश्रम में गए थे, कहाँ पे? वैशाली के समीप, ठीक है। पहले ये उपदेश देने जाएंगे सारनाथ में, ठीक है। दूसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो गौतम बुद्ध को कहाँ कौटिल्य नहीं कौंडिन्य और पांच ब्राह्मण मिले? कहाँ मिलते हैं? तो इनको मिलते हैं उरुवेला बोध गया में। बोध गया ये जाते हैं ज्ञान प्राप्त करने के लिए, वहीं पे इनको पांच गो ब्राह्मण मिलता है लोग और कौंडिन्य मिलता है, कौंडिन्य और पांच ब्राह्मण मिलता है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन, तो गौतम बुद्ध जो है, गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था, तो ज्ञान प्राप्त कहाँ हुआ? तो बोध गया में। इसीलिए जो गया है ना, इसीलिए इसका नाम ही पड़ गया बोध गया, गौतम बुद्ध की वजह से बोध गया, ठीक है, क्योंकि यहीं पे इनको ज्ञान प्राप्त हुआ था। आज भी गौतम बुद्ध की बहुत बड़ी मूर्ति वहीं पे बोध गया में आपको मिल जाएगा। चार नंबर देखेंगे क्वेश्चन, तो गौतम बुद्ध को किस नदी के किनारे उनकी ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो निरंजना नदी या इसको फाल्गु नदी भी कहा जाता है। देखो बिहार का जैसे ऐसे लगभग लगभग ऐसे बिहार का मैप है, इसके बीच में से गंगा निकलती है, ठीक है। नीचे से आता है पहले क्रमनासा है, उसके बाद सोन, उसके बाद यहाँ पुनपुन, उसके बाद वही फाल्गु, अजय, क्यूल, ये सब नदी आती है, ठीक है। क्यूल जो आपको चल जाएगा लखीसराय तक, है ना। तो जो अजय के बाद जो अभी ये बताया ना कि ये पुनपुन के बाद फाल्गु नदी, उसी फाल्गु नदी क्या कहता है? निरंजना नदी, ठीक है। फाल्गु या निरंजना नदी एक ही नाम है, याद रखना, ठीक है। पाँच नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो राजगीर में आयोजित प्रथम बौद्ध संगीति में कौन कार्य कौन से कार्य हुए? तो प्रथम बौद्ध संगीति में क्या कार्य हुआ था? इसका आंसर नंबर बी देखेंगे, बौद्ध बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन सुत्त और विनय पिटक में हुआ। देखो तीन तरह का पिटक है, विनय पिटक, सुत्त पिटक और धम्म पिटक, ठीक है ना। तो ये तीन तरह का पिटक आया बौद्ध धर्म में, विनय पिटक, सुत्त पिटक और धम्म पिटक, ये तीन तरह का पिटक आया। अब ये क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है कि बौद्ध संगीति हुआ कहाँ था। देखो बौद्ध संगीति याद करने का सिंपल तरीका है, मैं बता देता हूँ, आराम से याद हो जाएगा। ऐसे ही मान के चलो ये हम लोग का रफली बिहार है, ठीक है। बिहार के बीचों बीच से ये गंगा नदी निकल रही है, ठीक है। अब जो इसका याद करने का सबसे बड़ा तरीका है, याद रखना, एक यहाँ लिख दो, ठीक है, यहाँ लिख दो दो, यहाँ लिख दो तीन, यहाँ लिख दो चार। अब देखो अगर आपको बिहार का मैप अगर जिस बच्चे को पता होगा तो, तो थोड़ा सा अंदाजा लगा के याद कर सकता है। पहला जो है राजगीर में, पहला जो बौद्ध संगीति हुई राजगीर में, दूसरा जो है वैशाली में, तीसरा जो है पाटलिपुत्रा में, चौथा जो है कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था, ठीक है, जम्मू कश्मीर में कुंडलवन में हुआ था। ये मैप के द्वारा बताने से क्या फायदा हुआ है ना कि आपको अगर ये चीज़ दिमाग में नोट हो जाएगा ना कि पहला नंबर इधर था राजगीर साइड में, दूसरा नंबर था आपको वैशाली साइड में, तीसरा नंबर पाटलिपुत्रा साइड में था, चौथा नंबर बाहर था बिहार से यानी कि कश्मीर में था। तो ये मैप से बताने का तरीका क्या है ना कि इसे आपको दिमाग में फिट हो जाएगा, आप कभी भूलिएगा नहीं, ठीक है। तो छः नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो लिखा हुआ है कि बौद्ध द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन वैशाली में हुआ।
उसमें क्या कार्य थे? तो पहला में तो क्या करता है सूत्र पिटक विनय पिटक का। दूसरा में जो कार्य आता है ये नंबर से देखेंगे बौद्ध धर्म को दो भागों श्वेतांबर और महासंघी के रूप में विभाजित हुआ। देखो दूसरी बौद्ध संगीति हुई ना, तो उसमें क्या हुआ कि आपका बौद्ध जो है बौद्ध धर्म दो भागों में बांट गया। देखो एक होता है हीनयान महायान, लास्ट में को ब्रजयान भी बढ़ जाएगा ये बौद्ध बौद्ध धर्म, ठीक है, तीन भागों में आगे जाकर बढ़ जाएगा। पहले बटा था हीनयान महायान में, बाद में ब्रजयान में भी बदल जाएगा, ठीक है। देखो ब्रजयान क्या होता है ना, देखो जो हीनयान थे वो मूर्ति पूजा वगैरह नहीं मानते थे, मतलब वो ईश्वर को ज़्यादा मानते थे और वो किसी भी तरह का अहिंसा वगैरह गलत कार्य को नहीं करते थे। जो महायान आया वह क्या किया ना, थोड़ा बहुत उसमें चेंजिंग कर दिया, थोड़ा बहुत जो धर्म को है आसान ईजी बता बना दिया। और जो ब्रजयान आया ना धर्म, वो ब्रजयान क्या किया कि शराब पीना अलाउ कर दिया सब, मतलब नाच मस्ती गाना सब करते रहिए, एक धर्म नाम के लिए हो गया कि हम मतलब बुद्ध धर्म के हैं या बौद्ध बौद्ध धर्म के हैं, लेकिन पूरा चीज़ से उसमें अलाउ वगैरह था, सब चीज़ अलाउ था। उसी ब्रजयान को मानता है चाइना वाला, यानी कि समझ के चलो कि एक तरह से वो किसी धर्म को नहीं मानता है, ठीक है। उसी धर्म को चाइना वाला मानता है, उसी धर्म को श्रीलंका वाला मानता है, उसी धर्म को म्यांमार वगैरह ज़्यादा मानता है। चाइना वाला मतलब टोटली आबादी चाइना तो सिर्फ पूरे ब्रज ब्रजयान है लोग। ब्रजयान धर्म जो है ना बौद्ध धर्म का, जो बौद्ध धर्म का ही एक नया वर्जन है, उसमें सब चीज़ अलाउ है भाई, दारू पीना शराब ये सब चीज़ अलाउ है, यानी जितने भी गलत काम है, जितने भी इलीगल काम है सब अलाउ है, मतलब कोई भी रोक टोक नहीं था। काहे का धर्म है जी, वो धर्म नहीं है, बस अधर्मी वाला काम है। सात नंबर देखेंगे तो तृतीय बौद्ध संगीति में जो कार्य हुआ, देखो पहले में क्या हो रहा है कि विनय पिटक, सूत पिटक, अधिम पिटक, वो पिटक की बात की जा रही है। दूसरे बौद्ध संगीति जब हो रहा है ना, तो दूसरे बौद्ध संगीति में दो भागों में बढ़ जा रहा है। और तीसरा जो बौद्ध संगीति हुआ तो उसमें कह रहा है ना, तो उसमें क्या हुआ कि डी नंबर इसका आंसर है सेवन का देख सकते हैं, कुछ कठोर नियम बनाए गए तथा अभिधम्म पिटक का संकल्प हुआ। देखो उधर उसमें था कि सूत पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक जो बताए हैं, अभिधम्म पिटक किस में आ रहा है तो तृतीय बौद्ध संगीति में। प्रथम बौद्ध संगीति में विनय पिटक सूत पिटक आ रहा है और तृतीय तृतीय बौद्ध संगीति में अभिधम्म पिटक आ रहा है और इसमें कठोर थोड़ा नियम बना जा रहा है। और दूसरी जो बौद्ध संगीति हुई थी उसमें क्या हुआ, दो भागों में ये बौद्ध धर्म बढ़ गया था, ठीक है। आठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो आठ नंबर क्वेश्चन में लिखा हुआ है निम्नलिखित में से किस नगर से महात्मा बुद्ध का घनिष्ठ संबंध रहा है। तो कौन से नगर से घनिष्ठ संबंध रहा है? बोध गया से रहा है, एकदम रहा है, क्योंकि बोध गया से ही उनको शिक्षा प्राप्त हुई थी। राजगीर से रहा है क्योंकि राजगीर में पहली बौद्ध संगीति हुई थी। वैशाली से रहा है क्योंकि वैशाली में भी उनका जन्म हुआ था। तो उपयुक्त में से सभी आ जाएगा, आठ नंबर का आंसर हो जाएगा। नाइन नंबर देखेंगे तो महात्मा बुद्ध ने पाटलिपुत्रा के विनाश के कारणों की भविष्यवाणी की थी, इसमें सम्मिलित थी। क्या भविष्यवाणी की थी महात्मा बुद्ध ने? तो भविष्यवाणी की थी कि बाढ़ आएगा पाटलिपुत्रा में, आग लग जाएगी, आंतरिक कलह आ जाएगा, ये सारी चीज़ें भविष्यवाणी करके जा चुके हैं, जो कि आज के समय में वही होते रह रहा है, ठीक है। दस नंबर देखेंगे तो बोध गया में महाबोधि मंदिर कहाँ जो बनाया गया, जहाँ, तो क्या था वहाँ पे, किस लिए बनाया गया? तो गौतम बुद्ध वहीं पे उनको ज्ञान की ज्ञान की जो प्राप्ति हुई थी, इसीलिए वहाँ पे महाबोधि मंदिर बनाया गया। दस का जो देखेंगे आंसर बी नंबर हो जाएगा कि गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई, इसीलिए वहाँ पे क्या बना दिया गया, महाबोधि मंदिर बना दिया गया। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो प्रसिद्ध बौद्ध सारिपुत्र का जन्म हुआ था। तो प्रसिद्ध बौद्ध सारिपुत्र का जन्म कहाँ हुआ था? बौद्ध सारिपुत्र का जन्म हुआ था नालंदा में। कहाँ हुआ था? नालंदा में, ठीक है। तो आज हम लोग बौद्ध और जैन से रिलेटेड जो भी बिहार से रिलेटेड जो फैक्ट वगैरह है ना उसको हम लोग समझे लो। बाकी बौद्ध जैन को डिटेल में जो पढ़ना है, जो इतिहास हम पढ़ा रहे हैं उसमें तो आपको मिल ही जाएगा, उसको आसानी से आप पढ़ ही सकते हैं, उसमें डिटेल में पढ़ा ही जाएगा। उसमें हम लोग अभी सिंधु घाटी सभ्यता तक आ गए हैं लोग, उसके बाद वैदिक वगैरह काल पढ़ेंगे लोग, वैदिक काल के बाद ऐतिहासिक काल में आएंगे लोग, तो सिक्के वगैरह को अभिलेख वगैरह देख लेंगे लोग। उसके बाद आ जाएंगे लोग आपको ये इतिहास वगैरह में आ जाएंगे लोग, जहाँ हर एक वंश से शुरू करेंगे लोग और लास्ट तक पढ़ते जाएंगे लोग। उसमें उसमें जब बौद्ध बौद्ध और जैन आएगा ना तो थोड़ा डिटेल में पढ़ाया जाएगा, जन्म कहाँ हुआ, बेटा कौन था, माता कौन थी, पिता कौन था, सब चीज़ को डिटेल में पढ़ाया जाएगा। अभी जो है जितना था उसको बता दिया गया, बिहार से जो जितना रिलेटेड था उसको बता दिया गया। तो आगे जो है मगध जो साम्राज्य का उत्थान जो लिखा है इसको अगले वीडियो में अगले नेक्स्ट क्लास में पढ़ाया जाएगा। अभी आप लोग बौद्ध और जैन को दोनों कंप्लीट कर ली, इसका जो जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसको आप डिटेल से समझ लीजिएगा, क्योंकि ये Bihar Spacial के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो फिर किसी दूसरे वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।